शनिवार की अल सुबह गुरूग्राम के नाथूपुर इलाके में बनी झुग्गियों में अचानक आग लग गई। यह आग इतनी भीषण हो गई थी कि वहां पर बनी करीब सात सौ झुग्गियां इसकी चपेट में आ गई और जलकर खाक हो गई। दमकल विभाग को रात लगभग दो बजे इस आगजनी की घटना की सूचना दी गई, जिसके बाद गुरूग्राम के सेक्टर उनतीस दमकल केंद्र से बारह गाड़ियां और गुरूग्राम के अन्य फायर सर्विस स्टेशन से बाकी गाड़ियां भी मौके पर पहुंची। सारी दमकल गाड़ियां आग पर काबू करने में जुट गई और दमकल विभाग की दो दर्जन गाड़ियों ने करीब छह घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। वहीं झुग्गियों में आग इतनी भीषण थी कि इलाके में काले धुएं का गुब्बार छा गया था, लेकिन गनीमत रही कि इस हादसे में किसी जान का नुकसान नहीं हुआ। लेकिन इस आगजनी में लोगों की जमा पूंजी जो कि लाखों रुपए में थी, वो जमा पूंजी और सामान जलकर राख हो गया। वहीं झुग्गियों में आग लगने का कारण शॉर्ट सर्किट बताया जा रहा है। फायर कर्मियों की माने तो झुग्गियों में आग लगने की वजह से एल पी जी गैस सिलेंडरों में भी ब्लास्ट हो गया था, जिसके चलते आग बुझाने में काफी मशक्कत करनी पड़ी। फिलहाल जिला प्रशासन ने इस हादसे के बाद पीड़ितों को पुनर्स्थापित करने की व्यवस्था शुरू कर दी है। गुरूग्राम के फायर अधिकारी I S Kashyap ने बताया कि झुग्गियों में लगी आग को बुझाने के लिए रात दो बजे से आठ बजे तक फायर कर्मी लगे हुए थे, जो कि छह घंटे के बाद मशक्कत करने पर आग पर काबू पा सके। फायर विभाग द्वारा मौके पर सर्च अभियान भी चलाया जा रहा है।
अ, सर कल रात को जो झुग्गियों में आग लगी थी, क्या कुछ एक बार मामला है, एक बार बताएं सर।
ये आग की घटना हमें सुबह दो बज के रात को दो बज के आठ मिनट पे विजय यादव ने सेक्टर उनतीस फायर स्टेशन पे दी थी।
हम्म।
उसके बाद सेक्टर उनतीस से दो गाड़ियां तुरंत मौके के लिए रवाना हुई।
हम्म।
उन्होंने मौके पे जाके देखा कि भाई ये तो बहुत ज़्यादा झुग्गियां हैं और बहुत भयंकर आग लगी हुई है।
हम्म।
उसके बाद उन्होंने तुरंत मेरे को संदेश दिया और कुछ प्राइवेट लोगों का, जनता के बीच से कुछ लोगों ने नेट से सर्च करके आ, मेरे को कॉल की। मैंने तुरंत भीमनगर से तीन गाड़ियां, सेक्टर सैंतीस से दो गाड़ियां, उद्योग विहार से दो गाड़ियां और डी एल एफ के लिए भी मैंने आदेश किए कि वहाँ से भी गाड़ी मंगा लो।
हम्म।
तो हमने टोटल लगभग सभी गाड़ियां वहाँ पे पंद्रह गाड़ियां मौके पे डिस्पैच की।
हम्म। हम्म।
सभी गाड़ियों ने पहुंचने के बाद उसको चारों तरफ से कवर किया और जिस साइड आग बढ़ रही थी उस साइड से उसको सबसे पहले रोक दिया।
कितनी झुग्गियों में आग लगी थी सर ये?
हमारी जो हमारे जो फायर ऑफिसर थे पंकज पराशर जी, जिन्होंने मौके से रिपोर्ट दी है, वो सात सौ के लगभग झुग्गियाँ जली हैं।
किस तरह से आग लगी, क्या कुछ पता लग पाया सर?
आग लगने का कारण अभी क्लियर तो नहीं है, लेकिन ये जो इस तरह की झुग्गियाँ होती हैं, इसमें जो इलेक्ट्रिक सिस्टम होता है वो लूज वायरिंग होती है और लूज ज्वाइंट होते हैं उसमें।
हम्म हम्म
दो बजे और कोई कारण नहीं बनता सिवाय शॉर्ट सर्किट के, और संभावना यही है।
कितने जान माल के नुकसान है सर?
जान माल जो झुग्गियों में लोगों का घरेलू सामान होता है वो पूरा स्वाहा हो गया सात सात सौ के लगभग झुग्गियों में, और छः सौ के लगभग पाँच छः सौ के लगभग बच गई हैं।
हम्म किसी के हताहत होने की सर कोई सूचना?
किसी के अभी तक किसी भी आदमी के हताहत होने की कोई सूचना हमारे पास अभी तक नहीं है।
किसी के, कोई फायर से जला हो सर, ऐसा कुछ भी नहीं है?
अभी तक तो मौके पे जो हमारी टीम रही है, पंद्रह गाड़ियों का स्टाफ था, कोई किसी के पास भी ऐसी कोई सूचना।
सिलेंडर में सिलेंडर में ब्लास्ट बताया जा रहा है।
सिलेंडर जो हर झुग्गी में छोटा या बड़ा सिलेंडर होता है, वो सिलेंडर फटे हैं, वो फटने की आवाज़ मेरे को भी फ़ोन पे आई है, और कुछ सिलेंडर बड़े भी थे उसमें, लेकिन वो ओपन एरिया होने की वजह से उससे ज़्यादा नुकसान नहीं हो पाया है।
हम्म हम्म
और आसपास जो बिल्डिंग थी वो भी काफ़ी मतलब उनकी रेंज से बाहर थी।
कितनी गाड़ियां लगी और सर कितने घंटे लगे इस आग पर काबू पाने में?
पंद्रह गाड़ियां थी हमारी, और दो बज के दस मिनट से लगभग सुबह छः बजे हमने इसको कंट्रोल कर लिया।
हम्म
आठ बजे के लगभग हमने बाकी गाड़ियां वापस भेज दी। एक दो गाड़ी जो सेक्टर उनतीस की थी वो मौके पे रही ताकि कहीं जो आग सुलग रही है उसको बुझाया जा सके।
ठीक है sir, thank you sir, thank you very much.
Breaking news, रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, E D C, I D C free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री, और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।